क्या प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी संसद में खड़े होने से डरते हैं? rahul Gandhi ने पीएम को कौन सी खुली चुनौती दी है? देश में एक बार फिर से कैश का संकट गहराता नजर आ रहा है। एक बार फिर से एटीएम और बैंकों के बाहर लोगों की लंबी लंबी कतारें लगने लगी हैं। सरकार और आरबीआई अचानक आए इस संकट से जहां सकते में है, तो वहीं congress अध्यक्ष rahul Gandhi ने भी इस मुद्दे पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। अमेठी दौरे पर गए rahul Gandhi ने pm modi पर जमकर हमला बोला। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री ने अच्छे दिनों का वादा किया था, लेकिन देश एक बार फिर से कतारों में खड़ा है। क्या इन्हीं अच्छे दिनों की बात की जा रही थी? इतना ही नहीं, पीएम पर संसद में खड़े होने से डरने का आरोप लगाते हुए rahul Gandhi ने कहा कि हमें संसद में बोलने नहीं दिया जाता है। अगर मैं पंद्रह मिनट संसद में भाषण दूं तो प्रधानमंत्री हमारे सामने खड़े भी नहीं हो पाएंगे। अब आखिर राहुल ने कहा क्या था, ये आप खुद ही सुन लीजिए।
Ji has destroyed the banking system of the country. That's what I have to say about it. Nirav Modi तीस हजार करोड़ रुपए लेके भाग गया, नरेंद्र मोदी जी ने एक शब्द नहीं कहा। देश की पूरी जनता को लाइन में लगाया, आपके जेब में से पचास पांच सौ रुपए हजार रुपए का नोट छीना, नीरव मोदी जी के जेब में डाला। प्रधानमंत्री एक शब्द नहीं कहते, parliament में खड़े होने से डरते हैं। पंद्रह मिनट का हमें भाषण मिल जाए parliament हाउस में, प्रधानमंत्री सामने खड़े नहीं हो पाएंगे।
इतना ही नहीं, rahul Gandhi ने अपने ट्वीट के जरिए भी pm modi पर हमला बोला। नीरव मोदी, मेहुल चौकसी और एटीएम में कैश की किल्लत के बहाने मोदी पर निशाना साधते हुए उन्होंने अपने ट्वीट में लिखा है, समझो अब नोटबंदी का फरेब, आपका पैसा नीरव मोदी की जेब। मोदी जी की क्या माल्या माया, नोटबंदी का आतंक दोबारा छाया। देश के एटीएम सब फिर से खाली, बैंकों की क्या हालत कर डाली। आपको बता दें कि देश के कई राज्यों से एटीएम में कैश की कमी की खबरें सामने आने के बाद रिजर्व बैंक और सरकार को आगे आना पड़ा। वित्त मंत्री अरुण जेटली ने कहा है कि देश में कैश की कमी नहीं है, सिर्फ कुछ जगहों पर अचानक मांग बढ़ जाने से ये दिक्कत सामने आई है। साथ ही उन्होंने एक दो दिन में हालत सामान्य होने की बात भी कही है। लेकिन इस अघोषित नोटबंदी ने राहुल को मोदी सरकार पर हमला बोलने का एक मौका जरूर दे दिया है। India News Viral की रिपोर्ट।